Hello students, R P public school Jogither के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और इस चैनल के माध्यम से आज हम आपको सिखाएंगे दर्पण के लिए आवर्धन क्षमता का व्यंजक। क्या है दर्पण के लिए आवर्धन क्षमता का व्यंजक? तो इसके लिए सबसे पहले हम ना अवतल दर्पण बना लेते हैं बच्चों। हमने क्या किया, एक अवतल दर्पण बना लिया। अवतल दर्पण पे बाहर की साइड में पॉलिश होती है, तो हमने बाहर की साइड में पॉलिश दिखा दी। ये हो गई मुख्य अक्ष, यहाँ हो गया ध्रुव पी, ये हो गई मुख्य अक्ष, main axis M A, main axis हो गई। ये हो गया हमारा एम वन, ये एम टू साइड हो गई। अब हमने क्या किया, हमने यहाँ पर मान ली फोकस और यहाँ मान लिया हमने centre C, centre of curvature. तो ये हो गया सी, ये हो गया एफ। अब हमने क्या करा, यहाँ इन्फिनाइट, ये जो दूर इन्फिनाइट है और इन्फिनाइट और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में हमने क्या करा, एक ऑब्जेक्ट को रख दिया। तो आप समझ रहे हैं यहाँ से लाइट चलेगी, जब लाइट स्ट्रेट फॉर्म फॉरवर्ड जाएगी तो ये यहाँ से टकराने के बाद कहाँ से जाएगी, फोकस से जाएगी। फोकस, ये फोकस पॉइंट हो गया। फिर इसके बाद ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाएगी, तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाने के बाद मिरर से टकराने के बाद ये रिटर्न हो जाएगी। ये जाने का एंगल, एक पोल पे हम दिखाएंगे लाइट, ये पोल पे लाइट यहाँ से ट्रेवल करेगी, फिर ये यहाँ से ऐसे होती हुई ये यहाँ आ जाएगी, ये इस तरह से। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बच्चों परावर्तन। परावर्तन ही तो होगा, ये परावर्तन हो गया भाई, आपतित किरण और ये परावर्तित किरण हो गई। ये लाने देखो, अब देखिए इसके बाद क्या करेंगे, ये जो एंगल है इसको ध्यान देंगे, ये एंगल बराबर होगा, ये अगर आई होगा तो ये आर होगा, और ये ए है, ये बी है, ये ए डैश, यहाँ पर बी डैश, यहाँ इमेज बन जाएगी, ये ये इमेज बन गई। यहाँ हमने क्या लिख दिया, एम लिख दिया। अब देखिए इसमें दो ट्रायंगल बनना है बच्चों, कौन कौन से दो ट्रायंगल बनना है, समरूप त्रिभुज बनना है। कौन कौन से बनना है, देखो ये वाला एक त्रिभुज बनना है और एक ये वाला त्रिभुज बनना है। इन दोनों त्रिभुजों में एक खासियत है कि यहाँ पर ये 90 और इसमें ये वाला 90। आप देखिए परावर्तन के नियम से पहले ट्रायंगल लिख ले रहे हैं, triangle ABC, triangle ABP, ABP, बा त्रिभुज, एक और ट्रायंगल बनना है, A dash B dash P, A dash B dash P में इन दोनों ट्रायंगल में हम कुछ बात कहेंगे। इन दोनों ट्रायंगल में क्या खासियत है, एंगल आई एंगल आर बराबर है। या हम लिख सकते हैं A P B, angle A P B, A P B, A P B को क्या नाम दिया है आपने, आई नाम दिया है। B dash P A dash को क्या नाम दिया है, बी डैश पी, या ऐसे कह दो आप A dash P B dash, A dash P B dash को क्या नाम दिया है, आर नाम दिया है। परावर्तन के नियम से क्या होता है, परावर्तन का नियम क्या होता है, <laughs> यहां लिख दे रहा है परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से क्या है परावर्तन का नियम, कि एंगल आई और आर आपस में बराबर होंगे, angle I equal to angle R. तो यानी कि ए पी बी एंगल यहां लिख दे रहे हैं ए पी बी, इसका नाम ए पी बी तो है और इसका नाम क्या है, A dash P B dash, A dash P B dash नाम है इसका, A dash P B dash. तो ये दोनों एंगल आपस में बराबर हो गए, एंगल का साइन। अब देखिए ए बी पी यहां 90 बनना है तो ए बी पी बराबर 90, इसी प्रकार A dash B dash P, A dash B dash P बराबर भी 90, दोनों 90 हैं तो आपस में बराबर होंगे। ए बी पी बराबर angle A dash B dash P बराबर 90। अब इसका मतलब क्या हुआ, तीसरा वाला एंगल एक बचा, ये वाला बचा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। ट्रायंगल के अंदर अगर दो एंगल बराबर होते हैं तो तीसरा वाला एंगल भी बराबर होता है, तो इसका मतलब ये बराबर होगा। तो दोनों ट्रायंगल कैसे हुए, समरूप हो गए। तो लिखेंगे अतः त्रिभुज, त्रिभुज के नाम क्या है, A B P, similar triangle, दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए, A dash B dash P के, A dash B dash P दोनों सिमिलर हो गए, अतः दोनों ट्रायंगल सिमिलर है। अब जब सिमिलर है तो कौन सा रूल लगेगा, A dash B dash upon A dash B dash upon A B, भाई इसके अपॉन में ये साइड चली गई। इसी प्रकार से बी डैश पी के अपॉन में कौन चला जाएगा, बी पी, तो B dash P, B dash P upon B P, अब ए बी ए बी को क्या नापेंगे? ए बी नीचे है, नीचे की चीजें हम काय में मेजर करते हैं? माइनस में, ऊपर की चीजें प्लस में। तो ये काय में मेजर किया जाएगा? ये, ये इमेज ऊपर बन, ये ऑब्जेक्ट ऊपर है, इस लाइन के ऊपर है, माने पॉजिटिव वाई एक्सिस में है, तो पॉजिटिव वाई एक्सिस में है तो यानी कि प्लस ली जाएगी, तो यानी कि ये वाली चीज काय में ली जाएगी? प्लस में, तो इसे ओ कह दो। ये इमेज है तो ये नीचे माइनस में ली जाएगी, आई से, I for image, O for object. ऐसे ही बी डैश पी काय में लेंगे? ये बी डैश पी क्या है? ये पोल से इमेज तक की डिस्टेंस है, माइनस बी लेंगे इसे, और ये पोल से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है, इसे माइनस बी लेंगे, इसे माइनस यू लेंगे क्योंकि इसे हम यू से डिनोट करते हैं। रिफ्लेक्टेड साइड में जिधर से रेज आती हैं वो साइड निगेटिव ली जाती है, तो ये साइड निगेटिव ली जाएगी इस माने यू बी के रिस्पेक्ट में। माइनस माइनस कट गए तो ये आया I upon O B upon U, ये माइनस इधर लिख दिया तो फार्मूला बन गया आई अपॉन ओ बराबर माइनस बी अपॉन यू. इसी को कहते हैं मैग्नीफाइंग पावर, आवर्धन क्षमता एम। तो क्या बना, ये क्या चीज है? ये प्रतिबिंब की लंबाई है। हिंदी में इसे लिखें तो प्रतिबिंब की लंबाई। इसे क्या लिखेंगे? वस्तु की लंबाई। क्या लिखेंगे इसे? वस्तु की लंबाई। ये क्या लिखेंगे? इसे लिखेंगे ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी, या लिखेंगे दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। इसे क्या लिखेंगे? दर्पण से वस्तु की दूरी। और ये किसके बराबर कहलाएगी? आवर्धन क्षमता के। किसके बराबर कहलाती है ये? आवर्धन क्षमता। आवर्धन क्षमता हो गई है। आवर्धन क्षमता के बारे में एक और नोट पॉइंट हम बताते हैं। नोट पॉइंट है कि आवर्धन क्षमता का, आवर्धन क्षमता का का मात्रक नहीं होता है। तो ये सभी स्टूडेंट्स नोट में रखेंगे इस बात को कि आवर्धन क्षमता का मात्रक नहीं होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है और इससे आप एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल कर पाएंगे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको रिवाइज करें और मैं उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे।